नमस्कार, मैं हूं सिमरनजीत Bihari news से, और आज हम बात करेंगे बिहार के और एक सियासी गपशप की। बिहार में अड़तीस जिले हैं, सभी जिलों में चुनावी समीकरण भी अलग अलग हैं। पिछले साल यानी कि दो हज़ार पंद्रह में जो बिहार विधानसभा के चुनाव हुए थे उसमें गठबंधन का स्वरूप बिल्कुल अलग अलग था। उस दौरान जहां भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय लोक समता पार्टी जो उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी है, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा सेक्युलर जो जीतन राम मांझी की पार्टी है, और लोक जनशक्ति पार्टी जो रामविलास पासवान की पार्टी है, उनके साथ इनका गठबंधन हुआ था। और इधर एक महागठबंधन था जिसमें राष्ट्रीय जनता दल, जनता दल यूनाइटेड और कांग्रेस थी। राजद, JDU और कांग्रेस के महागठबंधन को बिहार की जनता ने अपना बहुमत दिया, जबकि एन डी ए को विपक्ष में बैठने का जनादेश मिला। लेकिन नीतीश कुमार के साथ महागठबंधन का संबंध ज्यादा दिन टिक नहीं पाया और नीतीश कुमार ने महागठबंधन की बजाय एन डी ए का रुख किया और फिर आज एन डी ए की सरकार है। लेकिन अब हर जिलों में राजनीतिक समीकरण बदलेंगे, जब सीटों का चयन होगा, सीटों का बंटवारा होगा। तो वैसे में ही हम बात करेंगे कैमूर जिले की। बिहार और उत्तर प्रदेश की सीमा पर बसा हुआ है कैमूर जिला। यहां विधानसभा की चार सीटें हैं। पिछले विधानसभा चुनाव में जब बिहार के सभी विधानसभा सीटों पर महागठबंधन का परचम लहरा रहा था, तो कैमूर की चारों विधानसभा सीटों पर कमल खिल रहा था और यहां की चारों सीटें भभुआ, मोहनिया, चैनपुर और रामगढ़ में भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों ने जीत हासिल की थी। लेकिन इस बार जब समीकरण बदला है तो सब कुछ बदलेगा। निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी को अपनी जीती हुई चार की चार सीटों में से दो सीटें तो छोड़नी पड़ेगी। अब वो कौन सी दो सीटें होंगी जो भाजपा को छोड़नी ही पड़ेंगी जनता दल यूनाइटेड के लिए? तो जो हमारे पास सूचना है और यह जो कयास लगाए जा रहे हैं, जो संभावनाएं व्यक्त की जा रही हैं, उसके अनुसार मोहनिया सुरक्षित सीट और भभुआ सामान्य सीट, ये दोनों सीटें भारतीय जनता पार्टी को छोड़नी होंगी और सहयोगी जनता दल यूनाइटेड को देनी पड़ेगी। मोहनिया सुरक्षित विधानसभा सीट पर फिलहाल निरंजन राम भाजपा के विधायक हैं और ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि यह सीट जनता दल यूनाइटेड के खाते में जाएगी और यहां से चंद्रशेखर पासवान जो पिछले mohania vidhansabha उपचुनाव में भी जनता दल यूनाइटेड के उम्मीदवार रह चुके थे, एक बार फिर से शेखर पासवान उर्फ चंद्रशेखर पासवान ही इस सीट पर जनता दल यूनाइटेड के उम्मीदवार होंगे। वहीं जो दूसरी सीट जहां से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को त्याग करना पड़ेगा वो है bhabhua vidhansabha सीट, जहां से वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं रिंकी रानी पांडे। ऐसी संभावना जताई जा रही है कि भाजपा इस बार रिंकी रानी पांडे को बेटिकट कर सकती है और इस सीट से पूर्व विधायक डॉक्टर प्रमोद कुमार सिंह उर्फ प्रमोद पटेल एक बार पुनः जनता दल यूनाइटेड के कैंडिडेट हो सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर प्रमोद कुमार नीतीश कुमार के बेहद करीबियों में से हैं। और जब पिछली बार भाजपा के तत्कालीन विधायक आनंद भूषण पांडे उर्फ मंटू पांडे के निधन के बाद उपचुनाव हुआ तो पार्टी के कहने पर डॉक्टर प्रमोद कुमार ने दिल से गठबंधन के लिए काम किया और रिंकी रानी पांडे विजयी हुई। उन्होंने कांग्रेस के शंभू पटेल को चुनाव हराया। सहानुभूति लहर थी और पार्टी गठबंधन का पूरा सहयोग था रिंकी रानी पांडे को और वो चुनाव जीत गई। लेकिन इस दफे ये कयास लगाए जा रहे हैं कि इस सीट पर डॉक्टर प्रमोद कुमार पूर्व विधायक एक बार फिर से उम्मीदवार हो सकते हैं। ऐसे में जब कैमूर की इन चारों सीटों का समीकरण बदलेगा, सीटों के उम्मीदवार बदलेंगे, सीटों पर लड़ने वाली पार्टियां बदलेंगी, तो निश्चित तौर पर इन सीटों पर बगावत भी देखने को मिलेगा।